Hey learners, welcome back to day 43 of this amazing 100 days coding challenge. Let's begin with day 43 coding statement. So coding statement कहता है कि write a program to check if two arrays are same or not. So हम लोग एरे के बारे में डिस्कस करेंगे। सो, पहले जावा में कोड लिखेंगे एंड फिर पाइथन में। आई होप कि आपको एरे के बारे में पता हो कि एरे क्या होता है। एरे एक ऐसा बकेट है जिसमें हम लोग सेम डेटा टाइप के एलिमेंट्स को स्टोर करते हैं। इंटीजर्स होंगे तो सिर्फ नंबर स्टोर होगा और अगर कैरेक्टर डेटा टाइप है तो सिर्फ कैरेक्टर्स उसमें स्टोर होंगे। तो इस तरह से। सो, इस कोड में हमको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन देखते हैं। Get two arrays as input from user, हमको यूज़र से दो एरे लेना है एंड चेक करना है कि वो दोनों एरे सेम है कि नहीं। तो हम लोग इंटीजर का एरे बनाएंगे और उसको चेक करेंगे, ठीक है। सो, दो एरे सेम कब होते हैं? जब उनका लेंथ सेम हो, ठीक है। So we need to calculate the length of the both the arrays and check whether the length is same or not. और एक और कंडीशन क्या होता है, two arrays are said to be equal if both of the array contain same set of elements. कि अगर उसमें वन टू थ्री फोर है तो इसमें भी वन टू थ्री फोर होने चाहिए। ऑर्डर कुछ भी हो सकता है बट एलिमेंट सेम होने चाहिए। तो क्या स्टेप होगा, क्या प्रोसीजर होगा, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उनको सॉर्ट कर देंगे ताकि हमको कैलकुलेशन करने में ईजी रहे। सो चलो स्टेप्स देखते हैं। तो सबसे पहले हमको इनिशलाइज करना होगा दो एरे, कर दिया इनिशलाइज। फिर बिफोर मीन्स आगे बढ़ने से पहले हमको यूज़र से इनपुट लेना होगा ना, तो इसलिए हम लोग स्कैनर का यूज़ करेंगे एंड दो एरे यूज़र से ले लेंगे। पहले तो साइज़ लेंगे फिर उसके एलिमेंट्स ले लेंगे। इसके बाद हम लोग एक इक्वल फंक्शन को क्रिएट करेंगे एंड उसमें हम लोग एरे को एरे का लेंथ फाइंड करेंगे एंड उसको सॉर्ट करेंगे। सो, वो भी बना लेते हैं यहाँ पे, देखो। So equal int array one array two, A one means array one, A two means array two. So इस इक्वल फंक्शन में हमको क्या करना होगा, हमको सबसे पहले लेंथ फाइंड करना होगा दोनों एरे का, and if the length of both the array is not equal तो हमको फॉल्स करना है कि ये सेम नहीं है। और उसके लिए फिर उसके बाद हम लोग को अगर वो सेम है तो उसको हम लोग सॉर्ट कर देंगे एरे को। एंड फिर एक फॉर लूप में चेक करेंगे कि दोनों के एलिमेंट से, सेम है कि नहीं, मीन्स एक एक करके इटरेशन करेंगे। अगर सेम रहे तो ठीक है, ट्रू करेंगे रिटर्न, अगर सेम नहीं रहे तो फॉल्स रिटर्न करेंगे। बहुत ईजी सा स्टेप है, कोई डाउट इसी में तो कमेंट करके बताओ। एंड अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को Subscribe कर दो एंड ये Playlist को Share करना, बहुत इंपॉर्टेंट Playlist है। आज डे 43 हमने कंप्लीट कर, कर देंगे और 42 डेज तक का वीडियो अपलोड हो चुका है। हर रोज़ एक नया Coding Statement कर रहा हूँ, so do Share it and अगर आपको अच्छा लगे तो hit the like button. So देखो कि किस तरह से इनपुट और आउटपुट हम लोग लेने वाले हैं। सो इनपुट में हम लोग सबसे पहले पास करेंगे एक message, enter the size of array one. So let's say मैंने फोर डाला, सो, उसके एलिमेंट्स डालने होंगे, enter elements of array one, मैंने कुछ एलिमेंट्स डाल दिए। फिर एरे टू भी लेंगे, enter size of array two, enter elements of array two. So अगर कुछ यहाँ पे एल्गोरिदम चेक होगा कि सेम है कि नहीं, अगर दोनों सेम आ गए तो हम लोग प्रिंट कर दिए बोथ arrays are same.
If their length is not same, अगर कोई एलिमेंट सेम नहीं है उन एरेज के अंदर तो ये सेम नहीं होंगे एरेज। सो इसी को हमको कोड के माध्यम से समझना है। So let us code in Java. So मैंने यहाँ पे बॉयलर कोड ऑलरेडी लिख के रखा है, जैसे कि क्लास का नाम जो कि हमारा फाइल का नाम है और मेन फंक्शन, एंड क्योंकि हम लोग यूजर से इनपुट लेने वाले हैं इसलिए स्कैनर की हमको आवश्यकता होगी। सो, सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, देखो स्टेप देखते क्या है, इनिशियलाइज टू एरेज एंड उसके बाद उनको उनका साइज़ लेना है एरे का, फिर एलिमेंट्स लेने हैं, ठीक है। सो, ये तीनों स्टेप हम लोग अभी सबसे फटाफट कर लेते हैं क्योंकि ये सब यूज़र से इनपुट लेने वाले हैं हम लोग। सो, एरे को इनिशियलाइज कर देते हैं। सो, किस तरह से किया जाए, क्या होगा उसका सिंटैक्स। सो इंट, फिर एरे का सिंबल आप यहाँ भी डाल सकते हो या फिर एरे ए वन लिख के या फिर जो भी नाम दोगे उसके बाद में भी, इट्स ऑन यू, दोनों तरह से राइट होगा। So int square bracket A one हमारा एरे वन होगा equal to new int and size define कर दो। लेट्स से मैं यहाँ पे फिफ्टी लिख रहा हूँ। सो इसी तरह से एरे टू भी करते हैं, int array two means A two equal to new int fifty. तो दोनों एरे को हमने यहाँ पे इनिशलाइज कर दिया। अब उनके साइज लेते हैं एंड उस हिसाब से एलिमेंट्स लेंगे। So system dot out dot print enter size of array one and उसको स्टोर कर देंगे हम लोग एक वेरिएबल में। सो इंट साइज वन, ये हमारा एरे वन का साइज है, equal to S C dot next int and in the similar way हम लोग साइज ले लेंगे एरे टू का भी। सो, मैं सेम कोड को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ एंड एरे वन की जगह पे एरे टू लिख दिया, साइज वन की जगह पे साइज टू लिख दिया। So we have taken the size of both the arrays and अब हमको एलिमेंट्स लेने होंगे। तो मैसेज एक लिख देते हैं कि, uh, system dot out dot print enter the elements of array one and इसके बाद किस तरह से हमको उस पर्टिकुलर साइज तक ही हमको लेना होगा एरे, तो उसके लिए फॉर लूप का यूज़ करेंगे। So for int I equal to zero, I is less than size one, I plus plus. जब तक हम लोग साइज़ के इक्वल नहीं आ जाते हम लोग, आ, एक एक एलिमेंट्स को रीड करते रहेंगे यूजर से, ठीक है। सो फॉर लूप लगा दिए एंड यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एरे वन को अपडेट कर देंगे। So A one of I equal to S C dot next int. So हमने हर एक साइज जो, आ, यूज़र दिया है एरे वन का वहाँ तक के सारे एलिमेंट्स ले लिए। सो ये था एरे वन का काम। यहाँ तक हमको एरे वन का सारा चीज़ हो गया, साइज़ भी ले लिया, एलिमेंट्स भी ले लिए। And in the same way हमको एरे टू के लिए भी करना है। सो मैं सेम कोड कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ ताकि टाइम बचे एंड जहाँ जहाँ एरे वन है वहाँ पे एरे टू कर देता हूँ एंड साइज वन को साइज टू कर दिया। So for int I equal to zero, I is less than size two, I plus plus, A two of I equal to S C dot next int. So we have taken the inputs from user, दोनों एरे ले लिए, साइज ले लिए, उनके एलिमेंट्स ले लिए। अब हमको बनाना क्या था, एक याद है, इक्वल फंक्शन बनाना है जिसमें हम लोग पूरा कैलकुलेशन करेंगे कि क्या इनका लेंथ सेम है, अगर सेम है तो उनको सॉर्ट करेंगे या चेक करेंगे क्या उनके एलिमेंट्स भी सेम है, ठीक है। So check that equal function, uh, returns true और फॉल्स एंड सबसे पहले हम लोग को इनिशलाइज करना होगा इक्वल फंक्शन को एंड फिर लेंथ फाइंड करेंगे। सो मेन क्लास के ऊपर लिखो ये चीज़ें, ठीक है। सो पब्लिक स्टैटिक बूलियन हम लोग लेंगे क्योंकि हम लोग चेक करेंगे ट्रू फॉल्स, इसलिए उसको बूलियन से डिनोट करते हैं। So public static boolean equals and यहाँ पे इक्वल, सॉरी इक्वल्स ने int array one and int a two, means array one array two. अब देखो क्या क्या करना था हमको, पहले इनका लेंथ फाइंड करना है। So int n equal to a one dot length and int m equal to a two dot length. So n और एम क्या है, ए वन का लेंथ एंड ए टू का लेंथ रेस्पेक्टिवली। सो लेंथ निकालने के बाद हमको क्या करना है, इन दोनों एरे को सॉर्ट करना है। सो हम लोग यूज़ करेंगे एरेज डॉट सॉर्ट फंक्शन का। So arrays dot sort a one and similarly arrays dot sort a two, दोनों एरेज को हमने सॉर्ट भी कर लिया, उनका लेंथ भी फाइंड कर लिया। अब कंपेयर करते हैं दोनों के लेंथ को। So if n is not equal to m, अगर एन और एम इक्वल नहीं है तो हम लोग रिटर्न करेंगे फॉल्स, कि भाई इनका लेंथ ही सेम नहीं है तो हम आगे प्रोसेस कर, प्रोसीड करके क्या ही करेंगे, जब लेंथ ही सेम नहीं है दोनों एरे का तो फिर ये सेम नहीं हो सकते। सो, हम लोग रिटर्न कर देंगे फॉल्स को। सो, यहाँ पे देखो जहाँ पे हमने ये लेंथ निकाला था ना, सो ये यहाँ पे राउंड ब्रैकेट्स नहीं आएंगे, वो बाय मिस्टेक मैंने वहाँ पे लिख दिया था। सो देखो आप सही कर दो उसको, ठीक है। सो अगर लेंथ इक्वल नहीं तो रिटर्न फॉल्स करेंगे, नहीं तो क्या करेंगे हम लोग फॉर लूप चलाएंगे दोनों एरेज के अंदर हर एक एलिमेंट्स पे। So for int I equal to zero, I is less than n, अभी एन क्या है array one and I plus plus, तो एक में हम लोग लूप चलाएंगे दूसरे से मैच कर सकते हैं डायरेक्टली। देखो किस तरह से वो किया जाता है। सो, देखो स्टेप भी मैंने लिखा था कि initialize the loop and check the, uh, zero से लेके हर एक इंडेक्स चेक करेंगे। सो, वो क्या होगा उसका syntax, if a one of I, मतलब आई पोजीशन पे जो एलिमेंट है ए वन में, क्या वो नॉट इक्वल है ए टू ऑफ आई, ठीक है, समझे आप। समझो कि अगर एरे वन में फर्स्ट पोजीशन में जीरो पोजीशन पे वन है एंड एरे टू में जीरो पोजीशन पे थ्री है, तो क्या ये दोनों इक्वल नहीं है? अगर ये दोनों इक्वल नहीं है तो हम लोग रिटर्न करेंगे फॉल्स, फिर हम लोग फॉर लूप के बाहर आ जाएंगे, रिटर्न कर देंगे ट्रू। समझे आप? मतलब कि जब तक I N से छोटा नहीं हो जाता है, मतलब length of a I means array one का लेंथ के से छोटा नहीं होता तब तक ये इटरेशन चलते जाएगा। सपोज देखो ए वन पे वन है एंड ए टू पे थ्री है, दोनों सेम नहीं है, तो हमने रिटर्न किया फॉल्स। एक बार फॉल्स आ गया तो हम लोग ये लूप वहीं पे आ, क्या बोलते हैं, आ, इसको ख़त्म कर देंगे, हम इस लूप के बाहर आके रिटर्न कर देंगे कि ये दोनों तो मैच ही नहीं हो रहे हैं, तो ये एरे इक्वल नहीं है दोनों। और बाई चांस अगर कहीं पे भी ऐसा कंडीशन है कि स्टार्टिंग से हम लोग फाइंड कर रहे हैं और दोनों एलिमेंट मैच करते गए करते गए, तो हम लोग ट्रू रिटर्न कर देंगे। एंड जब तक एरे के लेंथ के इक्वल नहीं आ जाते, सब, सब एलिमेंट्स पे नहीं जाते, तब तक हम लोग चेक करेंगे। एंड अगर ट्रू आ गया हर एक बार तो हम लोग कर देंगे कि ये एलिमेंट, आ, ये एलिमेंट जो है दोनों एरे में सेम है, और हम लोग रिटर्न कर देंगे कि both the arrays are same.
सो, ये चीज़ प्रिंट करने के लिए हमको वापस से मेन फंक्शन में आना होगा, वहाँ पे एक कंडीशन लगाना होगा, if equals A one comma A two, मतलब array one comma array two, then we have to print both the arrays are same, else हम लोग प्रिंट करेंगे both the arrays are not same. हमने यूज़र से एरे लिया, मीन्स एरे का साइज़ लिया, उसके एलिमेंट्स लिए, फिर हम लोग ने एक इक्वल फंक्शन बनाया जहाँ पे हमने लेंथ फाइंड किया, उनको सॉर्ट किया अच्छे से, एंड सॉर्ट करने के बाद हमने हर एक एलिमेंट पे इटरेशन चालू किया। और जिस भी आ, हम लोग हर एक पोजीशन पे चेक कर रहे थे, आई वन ज़ीरो पे, वन पे, टू पे, थ्री पे, जितना भी साइज़ होगा, और एक भी पोजीशन पे अगर वो मैच नहीं हुआ तो हम लोग रिटर्न फॉल्स कर देते थे। फॉल्स रिटर्न करना मतलब हम लोग कह रहे हैं कि both the arrays are not same, ठीक है, टाइम बचा लिया, हम लोग बार बार आगे नहीं करेंगे। और अगर ट्रू आ गया तो फिर वापस चेक करेंगे, ट्रू आ गया फिर वापस चेक करेंगे, एंड पूरे एलिमेंट तक चेक करते जाएंगे। समझे आप, इस तरह से ये लूप काम करता था। सो, ये था Java code to find the to find if the both the given arrays are same or not, means उनके एलिमेंट सेम है कि नहीं। तो इस कोड को और अच्छे अच्छे से समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, कोड को रन करते हैं सेव करके, एंड अलग अलग एग्जाम्पल देखते हैं ताकि हमको और अच्छे से समझ में आ जाए। सो, मैं कोड को सेव करके रन करता हूँ एंड आउटपुट चेक करते हैं। सो, देखो यहाँ पे मैसेज आ गया कि enter size of array one, तो यहाँ पे मैं एरे वन का साइज़ डालता हूँ। सो, मैंने साइज़ लिखा थ्री, फिर एलिमेंट्स हमको एंटर कर देंगे इस एरे वन का। सो टू, फाइव और नाइन मैंने यहाँ पे एंटर किया। फिर enter size of array two, मैंने ये भी थ्री रखा, एंड एलिमेंट्स रखे नाइन, टू और फाइव, मैंने सॉर्ट करके नहीं रखा। तो बोथ एरेज आर सेम. तो पहले इसका लेंथ चेक किया कि सेम है कि नहीं, सेम है। फिर एरेज को सॉर्ट करके एलिमेंट चेक किया, सब सेम है, तो हमने प्रिंट कर दिया बोथ एरेज आर सेम. एक और एग्जाम्पल देखते हैं। एंटर साइज ऑफ एरे, मैं यहाँ पे फोर एंटर कर रहा हूँ, उसके एलिमेंट्स एंटर कर दिए, and size of array two मैंने फाइव रखा और एलिमेंट्स डाल दिए। So both arrays are not same क्योंकि लेंथ ही सेम नहीं है दोनों का। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। Enter size of array one, मैंने टू लिखा और यहाँ पे कुछ नंबर्स लिख देता हूँ। Enter size of array two, ये भी टू है, एंड एलिमेंट्स भी मैं लिख देता हूँ। एंड देखो both the arrays are same. कितना बड़ा भी नंबर हो लेकिन लेंथ सेम है और एलिमेंट सेम है, तो both arrays are same. So this was the Java code, और हमने देखा स्टेप कि किस तरह से फाइंड कर सकते हैं दो एरे सेम है कि नहीं। So let us move towards the Python code, जो कि बहुत ज़्यादा ईजी है, दस ग्यारह लाइन का कोड है बस। सो, देखो Coding Statement, डिस्क्रिप्शन सब सेम है, एंड इनपुट आउटपुट देख लेते हैं किस तरह से रखा है हमने, सेम रखा है। सो डायरेक्टली हम लोग यूजर से इनपुट लेते हैं, एरे वन का साइज़, उसके एलिमेंट्स, एरे टू का साइज़, उसके एलिमेंट्स, एंड फिर हम लोग सॉर्ट करके चेक करेंगे कि वो दोनों एलिमेंट्स जो एरेज में वो सेम है कि नहीं। अगर सेम है तो दोनों सेम एरे है। So n equal to input enter size of array one, और हमने एरे वन करके एक एरे बना दिया, एम्प्टी एरे फिलहाल के लिए, जहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, साइज़ जो है एरे वन का उस हिसाब से एलिमेंट वहाँ पे लेंगे यूजर से। सो एक स्टेटमेंट यहाँ पे प्रिंट करवा देते हैं कि enter elements of array one, जिसे देख के यूज़र एरे वन के एलिमेंट्स को एंटर करेगा। एंड तो मैं सेम चीज़ कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर देता हूँ स्टेटमेंट। फिर देखो फॉर लूप का यूज़ करेंगे, कहाँ से कहाँ तक का रेंज होगा इसमें, फॉर आई इन रेंज, किसके रेंज तक, एरे वन का ले रहे तो एरे वन का साइज़ कितना था, एन था। So for I in range till N, so हम लोग क्या करेंगे, एरे को अपेंड करेंगे, एरे वन डॉट अपेंड, और उसमें क्या होगा, इनपुट्स होगा जो कि यूज़र खुद एंटर करेगा। सो इंट इनपुट, इंट क्यों, क्योंकि इंटीजर हम लोग नंबर्स लेने वाले हैं। सो ये था एरे वन का काम, मीन साइज़ ले लिया हमने एरे वन का और एलिमेंट्स लेके उसको स्टोर कर दिए array one, A double R one नाम के एरे में। तो सेम वे में मैंने एरे टू के लिए भी कर दिया और एन की जगह पे यहाँ पे मैंने एम लिया है, M is the length of the size of the array two. ठीक है, is that clear to everyone? Array one array two आपको समझ में आ गया किस तरह से हमने इनपुट लिया, मीन साइज लिया, उसके एलिमेंट्स लिए एंड फॉर लूप चला के आ, हर एक एलिमेंट्स को अपेंड कर दिया उस एम्प्टी एरे में। Is that clear? अब देखो बहुत सिंपल सा कोड है, बस दो लाइन का कोड है। हमको क्या करना है, हमको करना है एरे वन डॉट सॉर्ट, बस ख़त्म काम, and array two dot sort. हमने दोनों एरे को सॉर्ट कर दिया एंड चेक करेंगे क्या ये सॉर्टेड एरे सेम है। So if array one equal to equal to array two, अगर दोनों सॉर्टेड एरे इक्वल रहे तो हम लोग प्रिंट कर देंगे। क्या प्रिंट करेंगे कि both the arrays are same, else both the arrays are not same. As simple. ठीक है, कितना आसान सा कोड था। हमने एरे वन का साइज़ लिया, उसके एलिमेंट्स ले लिए, एरे टू का साइज़ लिया, उसके एलिमेंट्स ले लिए, दोनों एरे को सॉर्ट किया एंड एक कंडीशन लगा दिया बस कि array one equal to equal to array two means the sorted array. अगर दोनों एरे सॉर्टेड सेम है, उसके एलिमेंट्स सेम है एक तरह से, तो both the arrays are same, else both the arrays are not same. So मैंने कोड को यहाँ पे रन किया, देखो मैसेज आ गया enter size of array one, मैं यहाँ पे थ्री लिख रहा हूँ, तो एलिमेंट्स हमको एंटर करने होंगे अब। सो मैंने यहाँ पे एंटर किया two five six, enter size of array two, तो यहाँ पे इसका साइज भी हम लोग थ्री रखते हैं और इसके एलिमेंट्स भी यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। सो सिक्स टू और फाइव, मैंने ऑर्डर अलग रखा है। देखो both the arrays are same, even though उनके ऑर्डर अलग है क्योंकि हम लोग फाइनली वहाँ पे सॉर्ट करेंगे ही। सो, दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, enter size of array one, मैं यहाँ पे फाइव लिखा हूँ। सो, कुछ एलिमेंट्स यहाँ पे मैंने टाइप कर दिए जो कि बड़े नंबर्स हैं, and enter array of size two, यहाँ पे मैंने फोर साइज रखा और इसके भी एलिमेंट्स यहाँ पे एंटर कर दिए। सो आउटपुट क्या आएगा, both arrays are not same. क्यों? क्योंकि दोनों के साइज ही सेम नहीं है, दोनों का लेंथ ही सेम नहीं है, तो सेम कैसे होंगे एरेज, उनके एलिमेंट्स भी तो सेम होने चाहिए, लेकिन पहले हम लोग लेंथ चेक करेंगे। सो Enter size of array one मैं टू लिखा, देखो यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ डाले। Enter size of array two वहाँ पे कुछ वैल्यूज़ डाले, तो दोनों वैल्यूज सेम थे, तो एलिमेंट सेम थे, तो both the arrays are same. So this was the Python code और Python program to check whether two arrays are same or not, basically their elements are same or not. And बहुत ईजी सा कोड था, कोई डाउट नहीं इसमें। एंड जावा कोड भी हमने देख लिया, कितना ईजिली मैंने आपको एक्सप्लेन किया। सो प्लीज़ लाइक करो वीडियो को एंड शेयर करना ये Playlist भी, और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। सो, मिलते हैं कल शाम को सात बजे एक नए प्रॉब्लम स्टेटमेंट के साथ। टिल then Subscribe करके रखो चैनल को, और ये 100 डेज़ का सीरीज सबके साथ शेयर करना। Happy learning.